आज दोस्तों मेरे हाथ में है realme 8 phone. आज मैं बैक स्क्रीन गार्ड डाल के दिखाऊंगा भैया। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक व शेयर जरूर करें, साथ में कमेंट करके आपके मन में जो भी क्वेश्चन है हमें ज़रूर बतावें। जी हाँ दोस्तों, हम सबसे पहले उसको अच्छी तरह से पीछे से साफ कर लेते हैं भैया। और आपको भी बैक स्क्रीन गार्ड ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि आपका फ़ोन अगर 2-3 महीने बाद में ख़राब होता है तो आपको बैक स्क्रीन लगाओगे तो 2-3 साल में भी ख़राब नहीं होगा, ये मेरा वादा है। हमने अच्छी तरह से साफ करके, मेरे पास एक पन्नी है बैक स्क्रीन गार्ड की, वो पन्नी को अपने हाथ से थोड़ी सी कॉर्नर में पहले चिपका देता हूँ। फिर बाद में आपके पास अगर उसे मैं रोल बोलता हूँ, रोलर वगैरह जो भी है उसको आप अच्छी तरह से उसको दबा लेना है। जी हाँ दोस्तों, देखिए मैं दबा देता हूँ आपको। मेरे पास में छोटा सा रोलर है, उससे मैं अच्छे से दबा देता हूँ, देखिए जी हाँ। फिर बाद में आपका जो साइड वाला कॉर्नर वाला एरिया है वहाँ पर थोड़ा आपको दबा देना है नीचे से अच्छे से, जो एक्स्ट्रा भाग है उसको पकड़ के थोड़ा दबा दीजिए, ताकि क्या होगा कि आपका जो भी स्क्रीन गार्ड लगे वो निकले ना। देखिए मैंने उसको खींच के चिपका दिया है अच्छी तरह। जी हाँ, चिपक गया है हमारा स्क्रीन गार्ड। फिर बाद में आपको सर्कल ब्लेड या फिर कोई भी XYZ चाकू वाकू जो धारदार हो उसको लेकर आपको अच्छे से पूरे चारों तरफ से अच्छे से कटिंग कर लेना है। आप चाहो तो कैमरा के ऊपर रख भी सकते हो, निकाल भी सकते हो, वो आपके ऊपर है सर। सावधानी से आपको कट कर लेना है। अगर थोड़ा बहुत भी इधर उधर हुआ तो आपका जो बॉडी है, बॉडी के ऊपर स्क्रैच पड़ जाएगा। अच्छी तरह से सावधानी से आपको करना है कट। जी दोस्तों देख सकते हैं, चारों ओर से कट करने के बाद आपका जो कैमरे वाला भाग है, अगर चाहो तो आप रख भी सकते हो, बट आप चाहो तो उसे निकाल भी सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड है सर। देखिए अच्छी तरह से हमारा कट हो गया है भैया। जो है वेस्टेज है उसको मैं निकाल देता हूँ। देखिए वेस्टेज निकाल दिया है। उसके ऊपर एक और पानी है, वो भी आप चाहो तो निकाल सकते हो। कैसा लगे हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं भैया।